हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में Rakshabandhan पर सुन कैसे लिखा जाता है, यानी सुन कैसे मानते हैं, वो सारी डिटेल्स मैं आपको देने वाली हूँ। तो आप मेरे साथ अंत तक बने रहिए, क्योंकि ये छोटे मोटे टिप्स बहुत काम आते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, Rakshabandhan के समय एक भद्रा काल देखा जाता है, वो जो कि सबसे इम्पोर्टेंट होता है। एक तो सुन जो मांडने के टाइम भी देखा जाता है और सुन जिमाने के टाइम भी देखा जाता है। तो वो सुन होता क्या है, सबसे पहले हम ये जानकारी रखते हैं। सुन यानी ये जो शब्द है ये Shravan Kumar से आया है, यानी सुन यानी Shravan Kumar शब्द से आया है। तो हम क्या करते हैं, ये Shravan Kumar का जो चित्र बनाते हैं दरवाजे पर, दरवाजे के दोनों ओर Shravan Kumar का चित्र बनाते हैं। पर प्रायतः Shravan Kumar का चित्र कई जगह बनता है और कई जगह पुराने समय से राम राम लिखा जाता है। पहले तो सबसे पहले चूना से लिपा जाता है और गेरू से आप गेरू बोलते हैं या फिर कुछ जो ब्राउन मट्टी टाइप का आता है तो उससे आप राम राम लिख लीजिए। भद्रा काल के समय मत लिखिए, जो अच्छा समय देखकर आप उसको पहले दिन ही लिख लीजिए। और राम राम आप एक बार मत लिखिए कभी भी, दोनों और दो दो बार लिख लीजिए या फिर दोनों और पाँच पाँच बार लिखिए। और दाहिने तरफ सबसे पहले लिखिए, यानी आप मंदिर से शुरू करिए राम राम लिखना, फिर बाहर की ओर जाइए। मंदिर में भी लिखा जाता है राम राम। आप लोगों के घर में यदि नहीं लिखते हैं तो मंदिर में आप शुरुआत करिए, ज़रूर से लिखिए। तो चलिए जानते हैं कि कैसे मानते हैं। तो राम राम लिखते हैं या फिर Shravan Kumar का चित्र बनाते हैं, पर आजकल किसी को इतना समय नहीं होता है कि Shravan Kumar का चित्र बनाने के लिए। तो आजकल तो रेडीमेड का भी राम राम लिखा हुआ कागज़ भी आता है, उसको आप पेस्ट कर दीजिए। पर समय को देखिए कि भद्राकाल समय ना हो, या फिर कोई भी डिज़ाइनर पीस के राम राम भी बहुत सारे आते हैं। और आजकल जो जॉब वाली महिलाएं, मॉडर्न महिलाओं को इतना टाइम भी नहीं होता है, वो इनकम करने में भी लगे रहते हैं, तो वो डिज़ाइनर पीस को चिपका दें। और इसके बाद की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी सुन कैसे जिमाते हैं। सुन मांडना और सुन जिमाना, ये दोनों में बहुत फ़र्क होता है। तो ये हुआ सुन कैसे मांडेंगे आप, तो ये बता दी। और इसके अगले वीडियो आप स्किप नहीं करके देखिए, और सुन जिमाने का और भी बहुत इम्पोर्टेंट है। तो आज के लिए इतना ही।